गाइस, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि governor Sindh ने IT course का करवाने का ऐलान किया है, जिसमें आप सब ने अप्लाई भी किया है और उसी हवाले से अब उनके एंट्री टेस्ट की प्रिपरेशन चल रही है। तो अब हम आपको एंट्री टेस्ट की तैयारी करवाने के लिए मेहनत कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों का टेस्ट अच्छा हो जाए। तो आज हम स्टार्ट करेंगे फैक्टराइजेशन। फैक्टराइजेशन में हमने टू ब्रैकेट के बेस फैक्टर बनाने हैं, यानी डबल ब्रैकेट हमने बनानी है फैक्टराइजेशन पे। फैक्टराइजेशन वाले सवाल जो हैं वो अक्सर एग्ज़ाम में आ जाते हैं और आपको ये आने चाहिए। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने सवाल को। हमारा सवाल है एक इक्वेशन की शक्ल में, ये एक इक्वेशन कहलाती है। इसको हम इक्वल टू ज़ीरो भी कर सकते हैं, ऐसे भी आ सकते हैं इक्वल टू ज़ीरो और बिना इसके भी आ सकता है ये सवाल। सवाल हमारे पास है x square plus three x plus two. हमने इसको सॉल्व करना है। इसके लिए हम जो काम करते हैं वो होता है मिडल टर्म ब्रेक। हम मिडल टर्म ब्रेक को मिडल टर्म को ब्रेक करते हैं, यानी बीच वाले नंबर को हम दो नंबर में तोड़ते हैं। ये बीच वाला जो नंबर है, इस नंबर को हम दो नंबर में तोड़ते हैं। अब वो दो नंबर में तोड़ने का मकसद क्या है, अगर मैं यहाँ पर इसको नाम दे दूँ ए, किसको, एक्स के साथ जो नंबर होगा, इस वक्त एक्स के साथ कोई नंबर नहीं है तो यूँ सोचें कि एक्स के साथ वन है। अगर मैं नाम देता हूँ इसको ए और इस थ्री को नाम देता हूँ बी, तो ये जो है मेरा सी। देखें इस नंबर को, इन तीनों नंबर को मैंने ए, बी और सी का नाम दिया है ना। ये जो एक्स है ये वेरिएबल कहलाएगा, ये जो वन है ये एक्स का कॉफिशिएंट कहलाएगा, ये थ्री इसका कॉफिशिएंट कहलाएगा और ये कांस्टेंट नंबर है, ठीक है। अब करना ये है, आपको जो मैं ट्रिक बता रहा हूँ वो ट्रिक यही है कि लास्ट वाला नंबर पहले वाले नंबर से आप मल्टीप्लाई करोगे, यानी ए को मल्टीप्लाई करोगे सी से, ए ये रहा और सी ये रहा, यानी सी आपके पास है टू और ए आपके पास है वन, ए वन है और सी आपके पास है टू, टू वन ज़ा टू। अब ये नंबर आपके पास आ चुका टू। आपने मिडिल टर्म ब्रेक करनी है, आपने ऐसे ब्रेक करना है कि उसको प्लस करने पर, अब आपको मैं साइन बता देता हूँ, ये वाला जो प्लस का साइन है आपने इस पर गौर नहीं करना, आपने ये लास्ट यानी सी से पहला जो साइन है ये वाला प्लस, आपने इस प्लस को देखना है। अगर यहाँ प्लस होगा तो आपने करना है, यहाँ माइनस होगा तो आपने यहाँ से देख के करना है। अब हमने करना ये है कि बीच वाले नंबर को दो ऐसे नंबर में तोड़ना है कि उनको अगर हम प्लस करें तो हमारे पास आना चाहिए थ्री, अगर उनको हम मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आना चाहिए टू। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, मिडल टर्म ब्रेक करनी है, हमने थ्री को बीच वाले नंबर को तोड़ना है दो नंबर में, उन दोनों नंबर को अगर हम प्लस करें तो हमारा आना चाहिए थ्री, अगर उन दोनों नंबर को हम मल्टीप्लाई करें तो हमारा आना चाहिए टू। तो ऐसे दो नंबर कौन से हैं?
दो तरीके हैं इस सवाल को करने के। एक तरीका एलसीएम के थ्रू करवाया जाता है और एक तरीका आपको ख़ुद सोचना पड़ता है। तो एलसीएम के थ्रू भी करवा देते हैं आपको और ख़ुद से जो सोचना पड़ता है वो भी करवा देते हैं। दोनों की प्रैक्टिस कर लीजिएगा या दोनों में से जो आपको आसान लगे आप उसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा। जो एलसीएम का मेथड है वो मेथड ये है कि आप इस टू को लिखिए, इस टू का आप एलसीएम ले लीजिए इस तरीके से। इस टू का एलसीएम आएगा टू से, टू वन ज़ा टू, टू के टेबल में टू वन पर आता है। तो यहाँ पर आपका वन जो है वन आएगा वन के टेबल में, वन वन ज़ा वन। तो आपके पास यहाँ जो फैक्टर बने हैं, यहाँ दो फैक्टर बने हैं, वो बना है टू मल्टीप्लाई वन, यानी टू और वन, टू वन ज़ा टू। देखें इन दो नंबर को मल्टीप्लाई करने पर टू आ रहा है, आपको टू चाहिए था, और इन दोनों को जमा करने पर थ्री आना चाहिए। अब आप इन दोनों को जमा कर रहे हैं तो थ्री भी आ रहा है। इसका मतलब यही आपका मिडल ट्रेक, मिडल टर्म ब्रेक करने के वो दो नंबर हैं जो आपने थ्री की जगह पे लिखने हैं। अब हम करते ये हैं एक्स स्क्वायर प्लस, आपने थ्री की जगह पे टू प्लस वन लिखना है, आपने तीन को तोड़ना है और टू प्लस वन की शक्ल में लिख देना है। यही वो नंबर है जो आपको सोचने पड़ेंगे। अभी आपने एलसीएम के मेथड से कर लिया, और जो आपने थ्री की जगह पे टू प्लस वन लिखा है साथ में एक्स आप लिख देंगे और प्लस का टू, पूरी इक्वेशन आप एज it is लिख देंगे। अब आपने करना ये है, अब आपने यहाँ से प्लस को मल्टीप्लाई करवाना है इस पूरी ब्रैकेट से और एक्स को भी मल्टीप्लाई करवाना है इस पूरी ब्रैकेट से। आसान अल्फाज में कहूँ तो ब्रैकेट को खोलना है आपने, plus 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 two x ज़ा two x plus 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 one x ज़ा एक्स। देखिए यहाँ से मैंने पहले टू के साथ एक्स को मल्टीप्लाई करवाया, टू एक्स से मल्टीप्लाई हुआ तो टू एक्स आ गया, फिर वन एक्स से मल्टीप्लाई हुआ तो वन एक्स आ गया। ठीक है, ये जो मैं प्लस प्लस की आवाज़ लगा रहा हूँ, ये प्लस प्लस यूँ होता है कि जब प्लस का नंबर मल्टीप्लाई होता है प्लस से तो आपका आंसर आता है प्लस में, जब माइनस का नंबर मल्टीप्लाई होता है माइनस से तो आपका आंसर आता है प्लस में, जब माइनस का नंबर मल्टीप्लाई होता है प्लस से तो आपका आंसर आता है माइनस में, और जब प्लस का नंबर प्लस का नंबर मल्टीप्लाई होता है माइनस में तो आपके पास आता है माइनस। तो जब भी आप किसी दो नंबर को मल्टीप्लाई करवाएंगे तो मल्टीप्लाई करवाने से पहले आप उसके साइन को देखेंगे कि वो साइन आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो क्या बन रहा है, यानी प्लस, जैसे यहाँ पर ये प्लस का टू था, आ, प्लस और प्लस जब मल्टीप्लाई हुआ तो प्लस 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 आया, जैसे ये प्लस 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 मैंने बताया, तो plus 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 two x ज़ा एक्स और वन एक्स एक्स, और ये चलते हैं आगे की तरफ। अब इसके बाद का जो प्रोसेस है, अच्छा यहाँ पे हमने टू मिस कर दिया, एक्स तो दे दिया बट यहाँ पे हमने टू लिखना था, हम लिख देते हैं, हमारे पास ये आ गया टू, सही है, और इज इक्वल टू हम इसको कर देते हैं ज़ीरो, ये हमारे पास टू आ गया। अब करना ये है कि अब आपने दो दो नंबर में कॉमन लेना है आपने, इन दो नंबर में भी कॉमन लेना है और इन दो नंबर में भी कॉमन लेना है आपने। कॉमन लेने के लिए होता यह है कि आपके कोई एक वेरिएबल को या कोई एक नंबर दोनों में होना चाहिए। जैसे यहाँ पर आपको टू नज़र आ रहा है, यहाँ पर टू तो नहीं है, फोर भी नहीं है, कोई नंबर ही नहीं है, तो टू कॉमन नहीं आ सकता, यानी नंबर कॉमन नहीं आ सकता। अब यहाँ पर आपके पास वेरिएबल है एक्स और एक्स, दोनों सेम है तो एक्स कॉमन आ सकता है। अच्छा, एक्स की पावर छोटी कॉमन आएगी हमेशा। यहाँ पर एक्स की पावर है टू और यहाँ पर एक्स की पावर है वन, तो पावर छोटी कॉमन आ गई। यहाँ पर एक्स को आपने लिख लिया और आपने जैसे ही एक्स को लिखा आपने ब्रैकेट लगा देनी है, एक्स आपने कॉमन ले लिया। यूँ माने कि आपने एक्स को यूँ करके इन दोनों में से निकाल के बाहर लिख दिया। अब ये जो आपके पास एक्स की पावर टू है, ये एक्स की पावर वन है, ये टू वन से कट जाएगी तो आपके पास एक्स की पावर सिर्फ वन बच जाएगी, यानी दो में से एक गया, एक बच गया। यहाँ निकलते निकलते इसने दो में से एक निकाल दिया तो एक बच गया। प्लस यहाँ देखें टू के साथ एक्स था ना, एक्स तो बाहर निकाल लिया आपने कॉमन, तो कुछ नहीं बचा, सिर्फ टू बचेगा। इस तरीके से आप कॉमन लेंगे। अच्छा, इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है? यहाँ पर एक्स है, यहाँ पर टू है, तो कॉमन तो कुछ भी नहीं है। जब कॉमन कुछ भी नहीं होगा तो आप वन ले लीजिएगा, आप वन ले लीजिएगा। वन लेने के बाद आप एक्स प्लस टू, ये आपको प्लस नज़र आ रहा है, प्लस का साइन इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा, ये प्लस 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 एक्स आएगा, लिखते नहीं है, प्लस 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 टू आएगा, इक्वल टू ज़ीरो, इस तरीके से। फिर आपने करना ये है कि आपके पास जब अगर आपने मिडिल टर्म सही से ब्रेक करा है और आपने कॉमन सही लिया है, तो ये जो दो ब्रैकेट हैं, ये दोनों ब्रैकेट में आपका जो नंबर है वो सेम आ रहा होगा। एक्स प्लस टू यहाँ भी आ रहा है, एक्स प्लस टू यहाँ भी आ रहा होगा। तो आप क्या करेंगे, इन दोनों को कॉमन ले लेंगे दोबारा से। कॉमन का मतलब इनको एक बार लिख देंगे, ये दो बार आ रहे हैं, इनको एक बार लिख दिया। अब यहाँ पर आपके पास इस ब्रैकेट को जब आपने लिख दिया तो इसके साथ एक्स था तो एक्स लिख दिया, इस ब्रैकेट के साथ प्लस का वन था तो प्लस का वन लिख दिया। ये आपने फैक्टर बना दिए, फैक्टराइजेशन आपने परफॉर्म कर दी है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये सवाल ज़रूर समझ में आया होगा। मेरे चैनल पर जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मज़ीद मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगा फैक्टराइजेशन पर और कॉमन पर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।